हेलो फ्रेंड्स आपके लिए लेके आया हूँ टैकोमेट्रिक सीरीज का प्रॉब्लिम नंबर 3 तो प्रॉब्लिम मैं पढ़ता हूँ तर्चमिटर फिटेड विट इनलेटिक लेंट्स वाज सेतप। अट्स्टेशन एड लेंड फॉब्लिम गेडिगे लेंड अर्चमार्क बी वह टीकले एड गाया है प्लिस एट ग्री मिनस फट दिग्री at b and staff ratings are given additional the constants f upon i is 100 that is multiplying constant is 100 this find distance a b a b distance find करना है find reduced level of station b as reduced level of benchmark is 100 meter so दोस्तो यह है problem तो फिर हम देखते इसका solution किसे निकालते हैं दोस्तों ध्यान से देखिए फर्स तो मैंने आपको बोला था given data हमें लिखना है यहाँ पर में start करता हूँ कि दोस्तों solution तो अभी मैंने start कर दिया solution मैं यहाँ पर लिखता हूँ अभी कि दोस्तों यहाँ पर मैं अभी लिखता हूँ given things given things में पहले multiplying इस एक्वल to f अपन i 100 multiplying constant f upon i 100 next दोस्तों additive constant जब प्लस D या फी ए प्लस C भी यूज़ किया जाता है अनलाटिक लेंस इस यूज़ अनलाटिक लेंस इस यूज़ लेंस इस प्रेजंट से दोस्तों उसके बाद है formula formula हमें कौन से यूज़ करने है दोस्तों इनर्टिक लेंस यूज़ करने के बज़े से हम ये formula यूज़ करेंगे f upon i into s into cos square theta और vertical distance के लिए यूज़ करेंगे f upon i into s into sin 2 theta divided by 2 दोस्तों ये दो formula यूज़ करने है अभी next step है हमारा drawing sketch दोस्तों फिर से में एक बार problem के given data के तरफ given data हमें देखना है given data तीन पॉइंट्स दिखाने इंस्ट्रुमेंट स्टेशन स्टाफ स्टेशन बेंचमार्क और बी बेंचमार्क पे अंगल है प्लस 80 दिखरी बेंचमार्क ये पॉइंट के ऊपर है because angle is plus angle plus है इसलिए ये ऊपर आएगा और point b a के नीच आएगा क्योंकि इसका angle minus 4 दिखरी है minus यहाँ पर indicate करता है line of side के angle of elevation is angle of depression यहाँ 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 पर रख दिया sketch बनाते वक्त फॉर्मिली तो हमने लिखे हैं इसकेज बनाना स्टार्ट करते है हम जोस्तों यहाँ पर मैंने एक point पर a point center में रखका यहाँ से मैं ground दिखाना start करता हूँ जो गई हमारे ground इस point को नाम देता हूँ a point यह a point हो गया है यह point पर अभी अभी line of sight दिखाना है दोस्तों यह हो गया हमारा line of sight next step is show this point is see a दोस्तों यह दोस्तों यह point कौन सा है यह दोस्तों यह point के ऊपर benchmark point आएगा यह दोस्तों यह benchmark हो गया यह point benchmark और यह point नीचे दिखाना है और दोस्तों इसका नाम है point B दोस्तों इसका नाम दिया है मैंने भी point B दोस्तों फिर उसके बाद हमें दिखाने staff readings तो staff readings दिखाने के लिए मैं यहां से line draw कर रहा हूँ अभी staff readings आप straight line भी draw कर सकते हो dotted line दिखाना ज़रूरी नहीं है यह से कुछ नहीं dotted line ही दिखाना है तो यह होगे तीन staff reading अपर अपर hair staff reading central hair staff reading lower hair staff reading यह आपर staff reading दिए गया है 0.8 1.1 to 1.48 तो सबसे कम है वो हो गया lower यह lower हो गया यह central hair reading हो गया और यह upper hair reading दोस्तों यह से हमां identify करना है जब से कम है वो lower hair तो सबसे कम है वो लिखता हूँ मैं यहाँ पर 0.8 यह कुछ कहीं भी लिखो आप यह से कोई नहीं है 0.8 next is 1.12 1.12 और next is 1.48 दोस्तों upper hair reading मैनस lower hair reading हमें staff intercept बता हो चलता है और next is central hair से हमें line of side तक angle दिखाना है जी यहाँ दोस्तों वो कितना है हमें मालूम है हमने देखा है वो 8 degree है यहाँ पर दिखा है 8 degree जी यहाँ दोस्तों और यहाँ से होता है वो distance को हम बोलते है h यह हो गया h और जी यहाँ दोस्तों यह distance है vertical distance v यह दोस्तों इस distance को v बोलते है इस distance को h central hair reading से यह 1.12 रेडिंग से ground तक बेंचमार तक जो height होते है उसको h बोलते है और one point central hair reading से line of side तक जो distance है उसको vertical distance similarly यहाँ पर अभी सब दिखाना है हमें दोस्तों यहाँ पर भी मैं thin rays draw करता हूँ दोस्तों यह problems solve करना इतना difficult नहीं है कुछ बच्चे problems होतों optional रख देते है लेकिन दोस्तों problem solve करना बहुत ही essential है अगर problem नहीं solve कर सकते तो हम engineer किसे बन पाएंगे इसलिए problem तो हमें solve करना आना चाहिए दोस्तों यहाँ से फिर मैंने central hair reading से line of side तक मैं अभी angle दिखाता हूँ यह angle यहाँ पर दिया गया है बी point पे minus 4 बी point पे 4 degree तो फिर यहाँ पर मैंने दिखाया angle 4 degree और उसके बाद staff readings लिखने है यह lower hair reading सबसे कम वाला intermediate value यह हो गया central hair reading यह फिर middle hair reading और यह हो गया upper hair reading यहाँ पर मैं लिखना start करता हूँ upper hair reading 1.33 1.235 middle hair reading और सबसे lower hair reading 1.14 जिहां दोस्तों अभी यहाँ पर भी हमें दिखाना है H दिखाना है और V दिखाना है तो दोस्तों यह हो गया central hair से vertical hair reading उसको बोलते हम V और central hair से ground तक का distance होता है उसको बोलते हम H जिहां दोस्तों अभी दो H value दो V value हो रहे है इसलिए हमको इसको नाम देना पड़ेगा इसलिए मैं इसको बोलता हूँ H1 V1 और इसको बोलता हूँ H2 V2 for our convenience दोस्तों तो फिर हमें अभी find क्या करना है find distance AB दोस्तों हमें AB का distance find करना है distance AB यह हमें distance निकालना है distance AB और उसके लिए formula हमें मालूम है D is equal to upon I into S into cos square theta यह हमें distance find करना है distance AB हमें find करना है दोस्तों पहले हम work out करते है S1 S2 stop intercept S1 हो गया 1.33-1.14 दोस्तों मैं यहाँ पर लिखता हूँ S1 और यहाँ पर लिखता हूँ S2 S1 का formula आप लोगों को आप लोग बताऊगे यहा यहाँ दोस्तों upper hair minus lower hair तो फिर यहाँ पर 1.33-1.14 और यहाँ पर S2 1.48-0.8 फिर हमें यहाँ पर मिल जाएगा S1 S2 जहाँ दोस्तों मैं quickly निकालता हूँ जहाँ दोस्तों आप लोग ध्यान दीजिए यहाँ पर 1.33-1.14 जहाँ दोस्तों यह देखें कितना यहाँ रहा है S2 48-0.8 दोस्तों देखते हैं इसको एंसर कितना आता है 0.68 1.48-0.8 यह दोस्तों इससे हमें पता चला है S2 S2 is 0.68 यह हो गया 0.68 S1 पता चला S2 पता चला दीजिए दोस्तों अभी दिस्टन्स फाइंड करना है F upon I मालूम है 100 S S यह यूज करना है यहाँ का S1 यह S1 यूज करेंगे 0.1 नहीं Cos square theta theta 4 degree है यह theta यूज करना है जब हम distance A B पूचा है तो यह theta यूज करना पड़ेगा जिस side का distance पूचा है उस side के readings यूज करना है V1, H1, S1 इस side का ही यूज करना पड़ेगा अभी दोस्तों फिर next step में हम देखेंगे क्या करना है आगे दोस्तों यहाँ पर देखें अभी next step D distance A B is equal to A B is equal to F upon I into S1 into F upon I into S into cos square theta 1 F upon I तो हमें मालूम है 100 दिया गया है S1 हमने workout किया है 0.19 into cos square theta 1 theta 1 हमारा है 4 degree जीहाँ दोस्तों reading में तो हमें minus दिया है लेकिन minus calculation में नहीं लिखना है जीहाँ दोस्तों यहाँ पर देखें यह theta 1 है यह S1 है 0.19 0.19 in 4 degree दोस्तों यह use करके मैं अभी calculations आपके सामने करता हूँ 100 into 0.19 into cos 4 degree के लिए दोस्तों यह देखें यह की हमें use करना है दिगरी के लिए मैं यह प्रेस करता हूँ bracket complete और square दोस्तों equal to press करने के बाद reading मिला है हमें 18.907 यहाँ पर distance A भी हमें मिल गया है 18.907 मिटर यहाँ दोस्तों यह मैंने three up to decimal three decimal places work out किया है for accuracy purpose तो हमारा first first target तो आची हो गया distance A भी find किया अभी next is reduce level of station B उसके लिए हमें given data है benchmark is 100 meter दोस्तों यह sketch के तरफ हम फिर से जाते benchmark का reduce level मालूम है benchmark का reduce level 100 दिया गया है reduce level is equal to 100 meter दोस्तों of benchmark plus H2 तो यहाँ पर पोच जाएंगे minus V2 करेंगे तो यहाँ पोच जाएंगे तो हमें reduce level of line of sight इसको बोलते है reduce level of line of sight यह फिर reduce level of instrument axis पता चल जाएगा यह instrument axis भी है तो यह instrument axis का हमें हमें instrument axis का reduce level पता चल जाएगा उससे minus V1 minus H1 करेंगे तो हम V point की reduce level तक पोच जाएंगे दोस्तों step by step करना पड़ेगा पहले हमें इसके लिए V2 वरक आउट करना पड़ेगा और V1 वरक आउट करना पड़ेगा H1 तो मालूम है 1.235, H1 is 1.235 and H2 is 1.12, H2 is 1.12 दोस्तों देखते हैं कैसे जाना है यहाँ पर मैं लिखता हूँ फिर से to find reduce level of B, we need V1, V2, H1, H2 और जहां दोस्तों क्यां reduce level of instrument shortcut में लिखता हूँ instrument axis, reduce level of instrument axis दोस्तों पहले reduce level of instrument axis ही पता करते हैं पहले V1 और V2 पता करना पड़ेगा V1 फार्मिला है F upon I into S1 into sin 2 sin 2 और theta 1 यहाँ पर लिकूंगा मैं divided by 2 दोस्तों यहाँ पर मैं value put करता हूँ 100, S1 तो हमें मालूम है यहाँ पर 0.0, S1 हमें मालूम है 0.19, 0.19, theta भी हमें मालूम है, theta 1 4 degree, तो मैं directly 4 degree into 2, 8 degree आएगा, sin 2 तीर्णा यहाँ हो गया 8 degree, 2 into 4 तो हो गया 8 degree, divided by 2, दोस्तों देखते हैं V1 कितना आता है, यह होगा 8 degree, 100 into 0.19 into sin, 8 degree के लिए दोस्तों यह देखिए, दोस्तों यह बटन यूज करना है, 8 degree divided by 2 कर रहा हूँ, यहाँ पर देखते हैं कितना एंसर आता है, 1.322 मिटर, ओके, 1.332 मिटर, यह दोस्तों यह एंसर में यहाँ पर लिखता हूँ, V1 is equal to 1.322 मिटर, वैसे दोस्तों V2 और करना है, V2 पर यह भी मैं फॉर्मिला भी यहाँ पर लिखता हूँ, F upon I into S2 into sine 2 theta 2, दोस्तों यहाँ पर 2 theta 2 लेना है हमें, don't forget, theta 2 यहाँ पर theta 1 लिया था, divided by 2, दोस्तों S2 तो हमें वर्काट किया है, 100, F upon I, तो same ही है, into S2 0.68 आया था हमारा, S2 0.68, और हमारा theta 2, 8 degree है, और 8 multiplied by 2 हो जाएगा, 16, 16, sin 16 degree divided by 2, दोस्तों इसका calculation कितना आता है, अब हम यहाँ पर देखते हैं, जी हैं, दोस्तों, 100 into 0.68, sin 16 divided by 2, दोस्तों आया हमारा answer 9.371, 9.3716, दोस्तों में इसका answer लिखता हुआ अभी, 9.371 meter, दोस्तों V2 मिल गया है, V1 मिल गया है, H1, H2 मालूम है, गीवन है, रिष लेवल आफ इंस्ट्रूमेंट एक्सिस मिल जाएगी, स्केच से मैंने आपको बताया था कैसे निकालना है, रिष लेवल आफ बेंचमार्क, प्लस S2, that is 1.12, माइनस V2, V2 था हमने भी यहापर वर्क आउट किया है, 9.371 meter, दोस्तों नेक्स स्टेप करेंगे, दोस्तों उसके आगे का स्टेप करेंगे हम, आगे हम, रिष लेवल आफ इंस्ट्रूमेंट, एक्सिस, इस इक्वल टू, रिष लेवल आफ बेंचमार्क, प्लस S2, V2 माइनस V2, जहां दोस्तों इसा कोई फॉर्मिला नहीं है, जहां दोस्तों स्केच से हमें यह पता चलता है क्या करना है, जिस लेवल आफ बेंचमार्क यहाँ पर फिर उसमें H2 मिला के V2 माइनस करके हम यहाँ तक पोश्च सकते हैं, एक common sense है दोस्तों, इसका कोई standard formula नहीं, इसलिए पता जाता है, इसलिए sketch very important है, sketch गलत होती है, तो पिर दोस्तों हमारा पुरा प्रॉल्म गलत हो सकता है, इसलिए दोस्तों sketch ठीक तरह से बनाएए, और जहां दोस्तों, यह sketch बनाते वक्त, यह point हमें care करनी है, यह line of side से benchmark उपराना चाहिए तो कुछ बार दोस्तो A और B की level same रखते है benchmark की और A to V2 में difference नहीं दिखाया देता हूँ और इसलिए sketch गलत हो जाती है और इसके बज़े से calculation में confusion होता है जी हाँ दोस्तो इसलिए sketch अच्छे तरह से बनाई है ठीक है दोस्तो भी दोस्तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ values reduce level of benchmark हमें दी गई थी problem में given थी reduce level of benchmark की 100 meter तो फिर मैं दोस्तो यहाँ पर लिखता हूँ 100 plus H2 H2 हमें मालूम है 1.12 H2 एनी central here reading 1.12 H2 minus V2 V2 हमने निकाला है minus V2 9.371 meter V2 हमने यहाँ पर निकाला है V2 V1 जो हमने दोस्तो तो दोस्तो यहाँ पर देखते हैं addition subtraction करना पड़ेगा 100 plus 1.12 minus 9.371 दोस्तो इतना यहाँ पर देखते हैं 91.749 यहाँ आपर answer लिखता हूँ reduce level of instrument axis हमें पता चल गई 91.749 meter अभी next reduce level of B point की हमें मालूम है क्या करना है दोस्तो reduce level of instrument instrument axis minus minus H1 minus V1 और दोनों values हमने अल्डेडी वर्क आउट किये हैं यह V1 हमें मालूम है और जिहां दोस्तो एच वन भी हमें मालूम है 1.235 दोस्तो अभी last step की तरफ बढ़ रहे हैं 749 minus H1 1.23 central hair reading जो B point पे लिया गया है V1 हमने वर्क आउट किया था 1. 1.322 1.322 जिए हां दोस्तो यहां पर problem finish अबर वाल वैल्यू में डालता हूँ 91 91.749 माइनस 1.235 माइनस 1.322 दोस्तो देखते कितना अज़र आ रहा है दोस्तो देखते कितना अज़र आ रहा है